इस वक्त स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है जाने माने स्वर्शास्ती डॉक्टर नारणाचारी जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका कारेकर आज हम जिस विशे पर चर्चा करने जा रहे हैं वो है युवाउं से जुड़ा हुआ जी हाँ अगर आपके घर में भी युवा बच्चे हैं और वो अपने रास्ते से भटक चुके हैं तो उन्हें सही रास्ते पढ़ाने के लिए क्या को चुपाए आपको करने चाहिए इन सभी बारे में आज हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं तो चलिए कारिक्रम की शुरुआत करते हैं अगर कोई भी युवा बच्चे हैं वो अपनी रास्ते से भटक चुके हैं तो क्या को चुपाए है आज के लिए नमो नारायन जी मित्रो श्रीमन नारायन नारायन भजमन नारायन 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 बात करें नारायन जी आज उन बच्चों की अगर वो बच्चे जो युवा हो रहे हैं अभी अभी जिनके हार्मोंज चेंज हो रहे हैं अभी अभी 15 साल की उमर है 14 साल की उमर है और 16-17 साल की उमर है ये वाली जो एज है आप भी इस एज से निकल के गई होंगे आपको पता है इस समय में मन में बड़ा भटकाव आता है हैराव नहीं नहीं जानकारी नहीं नहीं चीजें सीखने के लिए इच्छा कहीं नहीं बढ़ती रहती ह तो जब दूसरी चीजों के लिए इच्छाएं बढ़ती है तो गलत कामों के लिए भी कहीं ने कहीं बच्चों के मन में एक विचार आ जाता है एक गलत विचार भी आ जाता है कि दोस्ती, मौबत, प्यार, इश्क और आप देख रही होंगे कि आज कल जो ये वर्टसप चला है, फेस्बूक है और जो सोशल मीडिया है इसके थुरूब बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं, अच्छे अच्छे गरों के बच्चे, बच्चे तो खेर किसी भी घर के बुरे नहीं होते पर सनसकारों की बाद कर जहां पर बहुत अच्छे सनसकार है जिन फैमिलीज के, जिन परीवारों में वहां पर भी बच्चों की शिकायत आ रहा ही है नराएं जी, हमारी बिटिया जो आज 15 साल की है और वह ये कर रही है आज हमारा बच्चह 14 साल का जी वह फलान फलान दोस्त के साथ में गलत रस्ते पे जा रहा है दोस्तो इसका मूल कारण क्या है बच्चह की जनम लगन कुंडली उस बच्चह के ज้नम लगन में जो शुक्र की स्तित्थी है वो सबसे जादा बयानक हो सकती है शुकर यदि आपके बच्चे की जनम लगन कुणली में बारवे घर में बैठे हुए है और शुकर यदि नीच राशी के बैठे हुए है तो मान के चलिए कहीं ने कहीं बच्चे के बठकने के चांसेस बहुत जादा बढ़ जाएंगे दूसरी बात दोस्तों अगर शुकर की दशा चल रही हो शुकर की अंतरदशा हो परतियंतरदशा हो या शुक्षम दशा हो और शुकर के जो शत्रूग रहे हैं उनके साथ यदि शुकर की दशा चल जाए और शुकर यदि पंचम भाव में चटे भाव में या बारवे भाव म मत कराएं या जंगल में सुनसान में जो टूर जाते हैं बच्चों के स्कूल के टूर जाते हैं या फ्रेंड्स के जो टूर जाते हैं ऐसे टूर्स में बच्चे को गलती से भी ना भेजे अगर ऐसी स्तिती में बच्चा जाता है तो कहीं ने कहीं गलतीयां करेगा और उन गलत किया होगा जब बच्चा 15-16-17 साल की जो आयू रहती इसमें बहुत बच्चों की पिंपल्स आ जाते हैं चेहरे में फंसी आनी शुरू हो जाती है इसका कारण क्या दोस्तों सूरिया और चंदरमा कुंडली में नेक्टिव प्ले कर रहे होते हैं और जब सूरिया और चंदरम पास कहीं ने कहीं इन दो ग्रोहों की वज़े से होता है और ऐसी स्तीती जब आती है तो आपने सूरिया का और चंदरमा का जरूर दानकुने कर लेना चाहिए इसके बाद मैं कर रहा हूं बात करूंगा उन लड़कियों की उन बच्चों की जो अभी अभी युवा हो रही ह जिनको अभी अभी ऐसे लगता है कि जी मेरा तो नरायन जी पढ़ाही में मन नहीं लग रहा बहुत सारी बाते आती है बहुत सारे परिवार आते नरायन जी बच्ची बहुत इंटेलिजेंट है बिटिया पढ़ना चाहती है लेकिन फिर भी माइंड उसका डिस्ट्रेक्ट सबसे जादा तेज होते हैं और हार्मोंच चेंज हो रहे हैं तो आपके सारे ग्रहा बड़े अपने आप में कहीं ने कहीं विशेस रोल प्ले करते हैं तो आपको एक शुकृ की स्थिति पर देहान रखना है दूसरा सूर्य चंदरमा पर धिशन रखना है और इन ग्रहों का आपने कुणुली दिखा करके जनमलगन-कुणुली बनवा कर अच्छे विद्वान-ब्रामीन наверное से कुणुली बनवा कर कर पूरी बच्चे की स्ट्री देखो कि busy जनमलगन-कुली में 14 से लेकर 38-19 साल की एस तक जूह में कहीं भी शुक्र की दशा महादशा अंत्रदशा आ रही है और वो दशा यदि पाप ग्रहों से पीडित है तो मान के चलो बच्चे के बटकने के 90% chances हो जाते हैं ऐसी स्थिति में आपने शुक्र का उपाय करने हैं और घर के अंदर हनुआन चालिसा नित्य नियम से बनाने शुरू कर दो हनुआन चालिसा आपके घर में रोजाना सुबह शाम सुबह शाम रोजाना पढ़ना ही पढ़ना है और बच्चों को पढ़वाना है बच्चे ना पढ़े तो उनके कमरे में लगा के छोड़ दो बच्चे सुनते रहें दूसरा बच्चों को आ पामियाबी दे और आयुश्मान भाव जो भी आपने अच्छा शिर्वादेना वो दीजिएगा उससे उस बच्चे के जो स्टार है वो मुझबूत होंगे बच्चे के अंदर एक पोजिटिव एनरजी आएगी और बच्चा गलत रस्ते पर जाने से बच जाएगा भटकने से बच जाएगा दोस्तों तो कई बार बच्चे जब छोटे होते हैं जब छोटे से बच्चे होते हो तो उनका एम होता है कुछ में कुछ की डॉक्टर बनूँगा ये करूँगा लेकिन एक वक्त आ जाता है उसके बाद वो भटक जाते है उस रास्ते से जो भवीशी की ओर जाता है और अपने करियर को लेकर वो इतना सेक्योर नहीं रहते तो उन बच्चों के लिए उनके माता पिता क्या क्या करें जी उन बच्चों के लिए सबसे पहले जब आपका बच्चा प्लस वन प्लस टू की तरफ जा रहा है या एड्ट स्टेंडर में आगया बच्चे क लिए प्लाइन कर रहे हो कि बच्चा आगे करें क्या बच्चे की पढ़ाई कौनची करें वह जब आप प्लस वन में प्लस टू में जब सोचेंगे और फिर आप भागदोड में भागदोर के अंदर टेंशन लेंगे और फिर जल्दबाजी में इसलेंगे आज मेडिकल प्रवाई में क्यों समय खराब किया जब होटल में जाना तो आपने इस फिल्ड को पहले वाले को क्यों चुना कहीं ने कहीं ये सारी चीजे आपको समय रहते हैं पहले जनम पत्री बनवाएं जनम पत्री के अंदर बच्चे की पूरी हिस्ट्री आ जाती है और इसके इसाफ स से आप प्लैंड कीजिए इशूर की करेपा से रिजर्ट्स बहुत अच्छे मिलेंगे